हेलो दोस्तों हमारे शिविल एंजियरिंग बेसिक रोज चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है तो दोस्तों शुरू करने से पदले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन के बेटन को दूआएं और इसको जाधा से जाधा शेयर करें चले पॉइंट हमारा हाइट ऑफ प्रीपिड वाल शुट भी रपिडिग उने चीए तो तो दोस्त प्रीपिड वाल की जो है वह वन मेटर होना चाहिए ठीक है इससे कम नहीं चाहिए यह स्टेंडर होती है अगला पॉइंट है हमारा हाइट बिल्डिंग के हैट कितना होना चाहिए तो बिल्डिंग के हैट है हमारा 3.15 मीटर होना चाहिए इससे कम नहीं होना चाहिए ज्यादा रख सकते हैं हम से इससे कम नहीं होना चाहिए ज्यादा हो सकती है जैसे 150 हो सकती है 175 हो सकती है 200 हो सकती ह इसे कम नहीं होने चीये, ठीकिया, दुस्तो अगला पॉइंट है हमारा, नमबर आप्स लिए हाँ पर लिकना बूल गये, नमबर आप लिकना बूल भीए, नमबर आप्स लिए वन कुबीक मिटर, तो यह उसका volume निकल गया 1 cubic meter तो इसमें कितने bag होने चाहिए इसमें 28.8 bag होने चाहिए उसको हम round off करेंगे तो 29 bag होने चाहिए होते हैं मिदलब ठीक है एक cubic meter में 29 bag होते हैं हमारे ठीक है अगला point है lintel is provided at lintel किस height पर provide करना चाहिए यह लिंटल जो provide करना चाहिए 2.1 meter height पर करना चाहिए in case of brick wall अगर हम brick की wall बना रहा है तो उस case में lintel का level है 2.1 meter पर होना चाहिए ठीक है अगला point है minimum diameter of bar used in slab slab में जो हम bar use करते हैं उसका minimum diameter of bar होना चाहिए वो 8 mm होना चाहिए इस से कमना होना चाहिए ठीक है अगला point है seven point minimum diameter of bar used in column column में जो bar used होता है वो minimum diameter जो होता है उसका वो 12 mm होता है इस से कमना होना चाहिए ठीक है दोस्तों चलिए आगे परते हैं maximum diameter of bar in slab अब maximum diameter कितना होना चाहिए बार का slab में तो यह होना चाहिए दोस्तों वन अपनेट इन थिकनास of slab यानि अगर slab की थिकनास 150 है तो इसका निकल कहाँए 18.75 यानि 20 mm से ज्यादा bar dia का use नहीं होना चाहिए जो हम slab में करते हैं ठीक है यह maximum dia पा रहा है ठीक है दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं dimensional tolerance of cube, cube में कितना tolerance होना चाहिए तो यह है plus minus 2 mm यानि अगर हमारा cube का size है 150 by 150 by 150 तो यह 150 है तो 152 हो सकते हैं या 148 हो सकता है 2 mm हो सकता है 2 mm कम हो सकता है इससे कम जळादा हो नहीं होना चाहिए तो इसलिए इसका tolerance तो एम होता है ठीक है ना एस पर आई एसकुल अगला पॉइंट है minimum number of bars in square and rectangular column rectangular or square column जो होता है उसमे minimum number of bar किसे तरह होने चाहिए तो यह square column है इसमें 4 होने चाहिए और इसमें भी 4 होने चाहिए इस से कमने होने चाहिए तीन या दो नहीं होने चाहिए अगर हमारा square column है तो उसमें 6 होने चाहिए एक, दो, तीन, चाह, पांच, छे होने चाहिए इस से कमने होने चाहिए अगर हमारा square column है चलिए अगर बढ़ते है least count of compass compass का least count कितना होता है तो यह होता है 30 minute compass का least count ठीक है इससे कम value नहीं होती है, यह minimum value होती है, compass की, आगला point है, standard size of brick, तो दोस्तों, brick का standard size जो हता है, वो क्या होता है, तो देगे, यह size होता है, 190 by 90 mm, ठीक है न, mm में, यह size होता है, तो यह 13th point से, जो आपको बताना, जरूरी था, आपको आना चाहिए, तो हमारे इस video को like कर रहें, अगर अच्छा लगा है तो, इसको subscribe कर रहें, ठीक है न, और bell icon के button को दबाएं, तागे continue video आपको मिलती रहें, और आपकी knowledge बढ़ती रहें, ठीक है, तो चलिए, आपसे हम विदा लेते हैं, अगले video मिलते हैं, ठीक यू,